यहाँ पर हम बात करते हैं जो women हैं उनके against biasness की तो देखिए इसी के साथ हम extra information के तवर पर जो gender social norm index है उसे भी आपर cover करेंगे क्योंकि यह जो चीज़ें यहाँ पर चल रही है यह इसी के regarding चल रही है अब देखिए जब हम बात करते हैं numbers की तो 86% और 90% women और men जो है respectively वो कुछ bias रहते हैं against women 2018 में यह पाय गया है according to UNDP's gender social norm index इंडिया में 2014-15 में bias यह शो किया गया है 97% of women and 99% of men तो यह यहाँ पर दर्शाता है कि किस तरीके से जो biasness है women के against में वो यहाँ पर increase हो रही है अब देखिए exam perspective से यह जो figure है यह trend तो आपको पता रहना ही जाए को exactly figure नहीं पु perspective से important है trend यहाँ पर increase हुआ है जो biasness का trend है वो increase हुआ है दो यहाँ पर feminism जो है वो हमें देखने को मिल रहा है लेकिन फिर भी यहाँ पर जो trend है वो यहाँ पर increasing trend पर है तो trend अगर आपको पूचा जाता है तो increasing trend पर रहेगा तो बिल्कुल सही जवाब रहेगा उसका दूसरी चीज जो यहाँ पर import आती है वो है social norms index तो extra information के तोर पर हम यहाँ पर gender social norm index जो है उसके बारे में देख लेते हैं क्योंकि इस पर भी अपको question पूछा जा सकता है अलग-अलग indices काफी import है और काफी सारे indices जो है आमने already cover किये हुए है separate video भी उस पर available है तो आप वो देख सकते हैं उसमें इंडिय का rank क्या रहा है ये भी काफी import होता है और उसके सासाथ कौन इससे publish करता है ये भी import होता है तो जो indices होते हैं उस पर questions कैसे आते हैं सबसे पहला question तो आता है और सबसे local question जो पूछा जाता है normally की इसे कौन release करता है दूसरा question पूछा जाता है कि इसमें इंडिय का rank क्या है तिसरा question पूचा जाता है कि कितने countries participate करते हैं और उसे के साथ साथ जो first country है वो कौनसी है और fourth पूचा जाता है इसके कौन-कौन से parameters है तो इस तरीके से चार भागों में हम इसे divide कर सकते हैं किसी भी index को तो यहाँ पर अगर आप पहला question देखोगे तो जेंडर social norm index जो है जेंडर social norm index United Nations Development Program UNDP के दवारा release किया जाता है अब यह index में होता क्या है इंडेक्स जो है यह measure करता है कि जो social benefits है जेंडर equality के लिए वो किस तरीके से हैं politics में काम में education में किस तरीके से आपर equality जो है जेंडर equality वो हमें देखने को मिल रही है उसी के सासाथ इसमें 75 countries का data जो है वो cover किया जाता है 80% of the world's population जो है वो यहाँ पर cover की जाती है तो कितनी countries है 75 countries जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती है अब UNDP अगर हम देखते हैं जो इसे release करता है gender social norm index उसके regarding भी आपको information पता रहे ना चाहिए क्योंकि उसके regarding भी आपको question जो है पूछे जा सकते हैं तो United Nation Development Program यह UN's Global Development Network है जो established किया गया है 1965 में इसका जो headquarter है वो हमें New York, US में देखने को मिलता है और UNDP के द्वारा सिर्फ gender social norm index ही नहीं तो बाकी भी कुछ indices है जो publish के जाते हैं जैसे कि gender inequality index human development index ये भी कुछ index है जो यहाँ पर UNDP के द्वारा publish के जाते हैं release के जाते हैं अब क्या आप मुझे comment section बता सकते हो कि और कोई यहाँ पर index है क्या कि इनके द्वार release के जाते हैं और कौन-कौन से index जो है वो आपको पता है वो आप comment section में क्या लिख सकते हो अब देखिए फिर से हम आते हैं numbers पर जो यहाँ पर numbers दर्शा आगया है तो about half of the world's population जो है वो feel करते हैं कि main जो है वो better political leaders बन सकते हैं rather than female उसी के सासाथ 40% जो लोग है वो feel करते हैं कि जो main है ठीक है वो यहाँ पर better business executives जो है वो बन सकते हैं और उसी के सासाथ more rights to a job when jobs are scarce मतलब उनको ज़्यादा opportunities रहती है जो है उनकी availability कम हो 24% of the parliamentary seat जो है worldwide वो women के द्वारा held की गई है और उसी के सासाथ only 10 female head जो है वो government की हमें देखने को मिलते हैं और उसी के सासाथ less than 6% CEOs जो है SNP, 500 companies वो women है तो हमें देखने को मिलता है कि जो main है उनोंने हर तरब से अपना पगड़ा जो है वो भारी रखा है मतलब लोग का मानना भी यही है कि better political leader जो है वो male रह सकते है women जो है वो इतनी better political leader नहीं बन सकती as compared to female लेकिन हमारे आपर बहुत सारी female जो political leaders है वो भी हमें देखने को मिली है जिन्नोंने बहुत अच्छी तरीके से अपना कारेकाल जो है वो संभाला है शायद इसका ये कारण हो सकता है कि जो female है उनको घर से इतनी आजाती नहीं मिलती है कि वो politics में जा सके अगर उनका political background है मतलब अगर उनके parents जो है अगर politics में है और अगर कोई lady जो है वो politics में जा रही है तो वो जाती है मगर ऐसा बहुत काम हमें देखने को मिलता है कि जिनकी family politics में ना हो लेकिन वो politics में enter कर रही हो और वो हमें उपर जो गिने चुने लोग है वो देखने को मिलते है और आप तो ये तादात बढ़ भी रही है ऐसा नहीं है लेकिन फिर भी यहाँ पर एक कारण ये हो सकता है हम जो reason दूढने की कोशिश कर रहे है कि क्यों यहाँ पर female को समझते नहीं है कि better political leader वो बन सकती है better political leader बन सकती है ऐसा क्यों नहीं समझ रहे है क्योंकि वो जादा बहार निकल कर आई नहीं है अब जादा जो ladies है वो बहार निकल कर क्यों नहीं आ रहे है तो इसके ये कारण जो है वो हो सकते है और कौनकों से कारण आपको लगते हैं आप comment section में लिख सकते हो उसी के साथ यहाँ पर 40% जो है वो job जो है square है तो यहाँ पर main जो है उन्हें साथ opportunities होती है अब इसके बीचे भी कारण है कि जो hire करने वाल लोग होते हैं वो यह देखते हैं कि company जो है profit में जाना चाहिए अब जब वो सोच रहे है company profit में जाना चाहिए तो वो सारे perspective दिमाग में लेते हैं मतलब अगर यह जो lady हम इसे hire करते हैं अगर यह pregnant हो गई तो हमें इसे जो free leave है वो यहाँ पर देना पड़ेगा उसी के साथ जो efficiency है वो proper तरीके से नहीं हो पाएगी तो यह सारे perspective जो है वो देखे जा सकते हैं शायद इसलिए यह होगा लेकिन यहाँ पर women जो है उनमें शमता यहाँ पर ज़ादा होती है main के मुकाबले कि वो कोई भी काम जो है वो fast तरीके से कर सके उनकी जो sincerity होती है वो बहुत भी खतरनाक तरीके की होती है मतलब वो अगर sincerely काम कर रही है main अगर 10 गंटे काम कर रहे है मतलब एक काम करने में उनने 10 गंटे लग रहे है तो female जो हो सकता है वो 5 गंटे में ही complete कर ले आदे गंटे में ही complete कर ले है ना तो यह भी चीज यहाँ पर जो consideration है उसमें लेनी चाहिए उसी के साथ-साथ यहाँ पर parliamentary seat जो है बहुत कम parliamentary seat है worldwide जो है अपर women के दवारा hail की जाती है सेम वही political scenario जो हमें देखने को मिल रहा है और CEOs अगर देखे तो less than 6% जो है वो यहाँ पर women हमें देखने को मिलती है तो यह हमें जो numbers है वो देखने को मिलते हैं तो आपको पूरा scenario यहाँ पर समझ में आ गया होगा किस तरीके से gender bias ने जो है वो हमें देखने को मिलती है यहाँ पर आप देख सकते हो जो proportion है women का total labor foods में यहाँ पर labor foods की बात हो रही है तो total labor foods में अगर हम देखते हैं अलग-अलग countries का सबसे ज़्यादा Sweden जो है वहाँ पर हमें देखने को मिलता है उसके बाद Indonesia जो है वहाँ पर देखने को मिलता है फिर बंगलादेश आता है उसके बाद यहाँ पर India जो है वो देखने को मिलता है और उसी के सासद अगर आप इंडिया का performance देखोगे तो पहले से यहाँ पर काफी गिरावर्ट जो है वो हमें देखने को मिली है और उसी के ससाथ यहाँ पर stagnant चल रहा है तो यहाँ पर exam perspective से important क्या होता है train कैसा है train यहाँ पर अभी stagnant चल रहा है ठीक है over the year 2012 से अगर आप देखोगे तो एकदब stagnant train यहाँ पर चल रहा है लेकिन पहले के मुकाबले अगर दिखा जाए मतला अगर over the decades की अगर बात की जाती है तो यहाँ पर declining train जो है वो आप बोल सकते हो over the decades की अगर बात की जाती है तो ठीक है धान रखना आपको decades की अगर बात की जाती है तो यहाँ पर declining train जो है वो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर train जो है वो decline हुआ है ठीक है और उसी के साथ यहाँ पर स्वीडेन जो है वहाँ पर काफी अच्छा परफार्मंस जो है लेबर फूर्स इसका वहाँ में देखने को मिलता है प्रपोर्शन जो है विमेन का